Hello and welcome everyone, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। बात करें अगर हम आज के सेशन की तो रीजनिंग सब्जेक्ट का प्रैक्टिस सेशन नंबर थ्री आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अगर आप आज के सेशन की बात करें तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं 12 अप्रैल 2021 थर्ड शिफ्ट SSC CHSL के एग्जाम में पूछे गए प्रश्न पत्र को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और जो आप लोगों के रिस्पॉन्स आ रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं आप बिल्कुल कमर कस के तैयार हो चुके हैं एग्जाम हॉल में जाने के लिए। प्रॉपर आप लोगों के क्वेश्चंस भी बन रहे हैं। किसी का टाइम का अगर इशू है तो मैं बस यही सजेस्ट करूंगा कि आप मॉक्स लगाते रहें, प्रैक्टिस करते रहें, और टाइम जो आपका ज़्यादा लग रहा है किसी एक पर्टिकुलर क्वेश्चन में वो भी कहीं ना कहीं मैनेज होगा। और एग्जाम में क्वेश्चन को ना सिर्फ बनाना बल्कि आपको क्वेश्चन को छोड़ना भी सीखना है। किन क्वेश्चंस को छोड़ना है, कैसे छोड़ना है, उसको कब अटेम्प्ट करना है, सारी चीज़ें मैं यहाँ पे बताता चल रहा हूँ। मार्क फॉर रिव्यू के ऑप्शन को कैसे यूटिलाइज करना है, तो एग्जाम में जाके प्रैक्टिकल मत करना, पहले मॉक टेस्ट में इन सभी ऑप्शंस को एक बार आप यूटिलाइज करके देख लेंगे कि कैसे हम मार्क फॉर रिव्यू के ऑप्शंस का यूज कर सकते हैं। कोई भी नया ऐसा काम आप एग्जाम हॉल में जाकर के नया अप्रोच नहीं करेंगे जो कहीं ना कहीं आपको रेस से बाहर ले जाए। इसलिए जो भी चीज़ें करनी है, जितने भी प्रैक्टिकल करने हैं, सब एग्जाम से पहले कहाँ आप बेहतर कर पा रहे हैं, किस अप्रोच से, किस सेक्शन को पहले अटेम्प्ट करके आप ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस बना पा रहे हैं, तो जितने भी प्रैक्टिकल करने हैं आप एग्जाम से पहले ही प्रैक्टिकल सारे कर लीजिए। एग्जाम हॉल में कोई भी प्रैक्टिकल आपको नहीं करना है। चलिए बात करते हैं आज के सेशन की। आज के सेशन की अगर हम बात करें तो पहला क्वेश्चन मैथमेटिकल ऑपरेशन से यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, तो अप्रोच हमारा वही रहने वाला है, बोर्ड मास का हम रूल फॉलो करेंगे। और यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है, प्रीवियस अगर हम दो सेशंस की बात करें तो उससे थोड़ा सा अलग है। लेकिन मैंने जब बात करी थी मैथमेटिकल ऑपरेशन की तो वहाँ पे हर प्रकार के प्रश्नों को हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है, हर प्रकार के प्रश्नों को हम लोगों ने हल किया हुआ है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें, बोला है कि दिए गए समीकरण को संतुलित करने के लिए किन दो संख्याओं को एक दूसरे से बदलने की जरूरत है या आवश्यकता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम संख्याओं की बात करें तो पहला ऑप्शन आपको दिया गया है बीस और चालीस। तो बीस और चालीस को बदलने से जो हमारा यहाँ पे डिवाइडेड बाय के साथ में आपको नंबर दिखाई दे रहा है, अगर वो एक हमें प्रॉपर नंबर मिलेगा, यानी कि हमें पॉइंट में नंबर नहीं मिलेगा, तब हम उस ऑप्शन के साथ जाएंगे। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बीस की जगह अगर हम चालीस को रखें, it means ये हो जाएगा आपका चालीस और ये हो जाएगा बीस, और यहाँ पे आप डिवाइडेड बाई फोर करने से आपको एक होल नंबर बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि इस ऑप्शन के साथ में हम जाएंगे, इस ऑप्शन को हम चेक करेंगे। तो अगर हम पूरे यहाँ पे क्वेश्चन की बात करें तो ये हो जाएगा पच्चीस इंटू सात यानी कि एक सौ पचहत्तर, प्लस का 40 माइनस का यहाँ पे अगर हम बात करें बीस बटे चार यानी कि ये वैल्यू हो जाएगी पाँच, क्या ये 210 के बराबर है? तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं 175 प्लस 35 करोगे तो यहाँ पे सीधे सीधे आपको 210 बनता हुआ दिखाई देगा, यानी कि 40 में से 5 हमने घटा लिया 35, 175 प्लस 35 करोगे तो 210 आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। बात करेंगे यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले अगर हम यहाँ पे प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे आपको तीन संख्याएं इस प्रकार से लिखी गई हैं, इनमें जो रिलेशन आपको देखने को मिल रहा है विकल्प में से भी आपको उन्हीं रिलेशन के साथ में संख्या को पिक करना है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें चार पच्चीस एक सौ पाँच, अगर हम चार के स्क्वायर की बात करें या चार के अगले नंबर के स्क्वायर की बात करें तो कहाँ, अगर हम यहाँ पे स्क्वायर का लॉजिक ले रहे हैं तो क्या स्क्वायर का लॉजिक लगता हुआ दिखाई दे रहा है और कहाँ स्क्वायर का लॉजिक हमें चेक करने की ज़रूरत है और कहाँ नहीं चेक करने की ज़रूरत है, ये भी थोड़ा सा आप ध्यान दे लीजिए कि अगर आपको ये दो का स्क्वायर नजर आ रहा है, ये आपको पाँच का स्क्वायर नजर आ रहा है, या फिर अगर हम कहें चार के अगले नंबर का स्क्वायर ये आपको नजर आ रहा है, तो एक बार ऑप्शन की तरफ भी आपको देख लेने की आवश्यकता है। ऑप्शन में अगर हम बात करें पहले नंबर या दूसरे नंबर की, तो कोई भी नंबर आपका परफेक्ट स्क्वायर बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए आपको यहाँ पे स्क्वायर का लॉजिक चेक करने की आवश्यकता नहीं है। दूसरा अगर हम लॉजिक की बात करें तो 25 और 4 का डिफरेंस की अगर हम बात करें तो 21 बनता हुआ दिखाई दे रहा है और 21 गुणे हम क्या करें 5 करें तो हमें 105 बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि अगर हम फर्स्ट टू नंबर्स का डिफरेंस ले लें और अगले जो हमें नंबर प्राप्त होता है उसको हम क्या करें 5 से मल्टीप्लाई कर दें या फर्स्ट वाले नंबर में एक जोड़ करके मल्टीप्लाई कर दें। ध्यान दीजिए, या तो 5 से या तो अगले जो यहाँ पे नंबर आपका था पिछला नंबर यानी कि 4, उसमें एक जोड़ दें तो भी हमें 5 ही मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो दोनों ही प्रकार से यहाँ पे लॉजिक आपको लगता हुआ दिखाई दे सकता है। पहले अगर हम यहाँ पे विकल्प की बात करें तो 50 और 14 के अंतर की अगर हम बात करें तो अंतर यहाँ पे हमें बनता हुआ दिखाई देगा कितना, 36। 36 में अब ऑब्वियस सी बात है हम 15 से मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो 36 में जब हम 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन पच्चे पंद्रह और छः पंचे तीस, यानी कि आपको 180 बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि इस प्रकार से आपका जो ऑप्शन नंबर ए है वो सही विकल्प हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। यानी कि हमने क्या किया, पहले दो संख्याओं का अंतर ले लिया, गुणा 5 से कर दिया, पहली दो संख्याओं का अंतर ले लिया, 36 आ गया, मल्टीप्लाइड बाई 5 कर दिए 180। Option number A will be the answer for given question. चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की, और अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो पिछले दो सेशन की बात फिर से दोहराना चाहूंगा कि नंबर को देख के आपको समझ में आना चाहिए कि कितने के स्क्वायर के आसपास के नंबर हैं। नंबर को देख करके बिल्कुल 173 की बात करें तो यहाँ पे 169 प्लस फोर हम इसको लिख सकते हैं, 125 की बात करें तो 121 प्लस फोर लिख सकते हैं, और 85 की बात करें तो 81 प्लस फोर लिख सकते हैं।
और अगर हम 169 की बात करें तो 13 का स्क्वायर होता है 121 की बात करें तो 11 का स्क्वायर होता है 81 की बात करें तो 9 का स्क्वायर आपको देखने को मिल रहा है। यानी कि 9 प्लस दो करोगे 11 11 प्लस दो करोगे 13 राइट टू लेफ़्ट। इसी प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पे नंबर्स में से चार घटाने पर पहली चीज तो नंबर क्या होनी चाहिए, एक परफेक्ट स्क्वायर होनी चाहिए। शुरुआत करेंगे ऑप्शन नंबर ए से। 225 की अगर हम बात करें तो किसका स्क्वायर होता है, 15 का स्क्वायर होता है। यहां से आप देख रहे हैं कि प्लस टू, दो सौ तिरानवे की अगर हम बात करें तो 289 किसका स्क्वायर होता है, 17 का स्क्वायर होता है। और 17 में दो जोड़ेंगे तो तीन सौ इकसठ, थ्री सिक्सटी वन किसका स्क्वायर होता है, 19 का स्क्वायर होता है। और करेक्ट ये आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है इस पर्टिकुलर लॉजिक के साथ। तो जितने ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करते जाएंगे उतना ही क्वेश्चन बनाना आपके लिए आसान होता चला जाएगा और उतने ही बेहतरीन और बेहतर लॉजिक्स के साथ में आप फैमिलियर होते भी चले जाएंगे। चलिए बात करेंगे यहाँ पे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपका पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग पर बेस्ड है। मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा कुछ बताने की आवश्यकता है। पहला ऑप्शन हो जाएगा आपका एलिमिनेट, इसके बाद आपका ऑप्शन नंबर बी भी हो जाएगा एलिमिनेट। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपका ऑप्शन नंबर ओके, क्या ये similar, okay option number D भी हो जाएगा आपका eliminate due to this particular triangle. ठीक है, ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्यों एलिमिनेट हुआ, कैसे हुआ, मैं पिछले दो सेशन में भी आपको बताते आ रहा हूं। और अगर बात करें पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग तो वहां पे भी मैंने आपको प्रॉपर तरीके से बताया कि आपको कुछ भी बनाने की आवश्यकता नहीं, केवल और केवल आप क्या करेंगे, मिरर इमेज से क्वेश्चन पूछ ले, वाटर इमेज से पूछ ले, या पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग पर बेस्ड आपसे क्वेश्चन पूछता है, आपको केवल और केवल क्या करना है, ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है। चलिए बात करेंगे यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की, जो कि आपका एम्बेडेड फिगर पर बेस्ड क्वेश्चन है। कलर मैं यहाँ पे मार्कर का चेंज कर लेता हूँ। सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक की, तो इंपॉर्टेंट बात क्या है कि आकृति को घुमाने की अनुमति नहीं है। अब आकृति को अगर घुमाने की अनुमति नहीं तो ये वाला जो हिस्सा है ये हमें कहाँ मिलेगा, ये हमें नीचे से राइट कॉर्नर पे ही मिल सकता है। और नीचे से राइट कॉर्नर पे अगर आप ध्यान देंगे तो ये वाली लाइन इस प्रकार से आपको बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, इसलिए ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। रोटेशन नॉट अलाउड, इस वाले हिस्से की बात करें तो अगर हमें पता है कि टॉप पे ही हमें मिल सकता है, ये वाला हिस्सा हमें कहाँ मिल सकता है, टॉप पे ही मिल सकता है। अगर हम टॉप पे इस हिस्से की बात करें तो ये हिस्सा हमें यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन जैसे इस हिस्से से नीचे आते हैं तो यहाँ पे हमें ये पूरी प्रॉपर लाइन, ये वाली पूरी प्रॉपर लाइन बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, इसलिए ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले विकल्प की। अगले विकल्प की बात करें तो ये हिस्सा हमें कहाँ पे मिल सकता है, तो ये हिस्सा हमें यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है इस प्रकार से। और अगर हम बात करें तो हम इस हिस्से को कंसीडर कर सकते थे, लेकिन ये पूरी प्रॉपर लाइन यहाँ पे ये हमें इस प्रकार से बनती हुई दिखाई नहीं दे रही। या फिर अगर आप ये वाली लाइन कंसीडर करते हैं, या फिर अगर आप इस वाली लाइन को कंसीडर करते हैं तो यहाँ पे आपको ये लाइन बनती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन इस लाइन के बाद का जो आपका एरिया है ये स्क्वायर वाला, ये आपको यहाँ पे इस प्रकार से बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, इसलिए ये भी ऑप्शन क्या हो गया, एलिमिनेट। अब एग्जाम हॉल में बैठ के बुद्धिमानी करने की जरूरत नहीं कि आप इसको भी बना करके देखें, इसको सीधे क्या करेंगे, आंसर मार्क करके आगे बढ़ेंगे। आपकी तसल्ली के लिए यहाँ पे मैं केवल बना करके दिखा रहा हूँ। देखो अब ये हिस्सा कहाँ पे मिल सकता था आपको इस पूरे के पूरे फिगर में, जैसा कि बोला गया रोटेशन नॉट अलाउड। तो अगर हम इस हिस्से की बात करें तो देखिए ये कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पे हिस्सा बनता हुआ दिखाई दे रहा है। रोटेशन नॉट अलाउड, तो यहाँ पे हमें पता था कि राइट कॉर्नर से चेक करना है, ये हमें पता था टॉप से चेक करना है, ये मिड का पार्ट था तो मिड में चेक करना है। तो इस प्रकार से आप ऑप्शन को एलिमिनेट करने के बाद एग्जाम में बनाने मत बैठ जाइएगा, सीधे आंसर मार्क करके क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले प्रश्न की हम बात करें तो यहाँ पे बोला है फूल सफेद और वस्त्र, तो फूल भी सफेद हो सकते हैं, वस्त्र भी सफेद हो सकते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करेंगे यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपका अगेन सीरीज पर बेस्ड है और इस प्रकार की सीरीज में मैंने बहुत सारे क्वेश्चन कराए हैं, प्रीवियस दो सेशन में भी आपको इस प्रकार की सीरीज देखने को मिली है। अप्रोच की बात करें तो सबसे पहले क्या करना होता है हमें, सबसे पहले यहाँ पे नंबर ऑफ एलिमेंट्स को काउंट करेंगे। नंबर ऑफ एलिमेंट्स की बात करें तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तीन तीन के चार पेयर या फिर चार चार के तीन। डिसाइड कैसे करना है, एलिमेंट कौन कौन से, एस है, ई है, जेड है, एफ है, चार एलिमेंट है, चार चार के पेयर्स में इनको बांट दीजिए, तीन एक चार, तीन एक चार, तीन एक चार। इसमें भी लास्ट में, इसमें भी लास्ट में, यानी यहाँ भी लास्ट में क्या आ जाएगा, ई आ जाएगा, यहाँ पहले पे एफ तो यहाँ भी पहले पे एफ आ जाएगा, यहाँ पहले पे एफ, थर्ड नंबर की बात करें तो जेड और यहाँ थर्ड नंबर की बात करें तो जेड। सीक्वेंस की बात करें तो F S Z E. Option की बात करें कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका F Z F E Z, F Z F E Z, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा, F Z F E Z. आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं। बनाना कैसे है, काफी आसान है, आपको केवल क्या करना है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स को काउंट करना है, ग्रुपिंग करनी है, और मोस्ट ऑफ द जो आपके क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं वो बेसिकली आपके ग्रुप पर ही बेस्ड है। इसके अलावा मैंने आपको बताया है कि दूसरा जो प्रकार है वह कैसे बनता है, वह आपका इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर में बनता है, या फिर एलिमेंट चेंज पर बेस्ड क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलता है। तो हर एक प्रकार के प्रश्न को हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर एग्जाम में कुछ भी नया आपसे पूछा जाता है तो भी आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, आप हर एक उस लॉजिक के साथ में फैमिलियर हैं जो कि आपसे एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि हम प्रश्न की बात करें तो गुगली का संबंध जिस प्रकार क्रिकेट से है उसी प्रकार गैम्बिट का संबंध किससे है। तो गैम्बिट की अगर हम बात करें तो चेस में चाल जो होती है, यानी कि चेस की टर्मिनोलॉजी है यहाँ पे गैम्बिट, तो चेस से संबंध होगा किसका, गैम्बिट का चेस या फिर शतरंज यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए बात करेंगे लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड्स की। लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड्स में मैंने इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को ऑलरेडी डिस्कस भी किया हुआ है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो मोजो की जगह आपको जुराबे लिखा हुआ दिखाई दिया था। तो मैंने कहा कि अगर या तो टॉप टू बॉटम यहाँ पे अरेंजमेंट होगा या बॉटम टू टॉप आपको अरेंजमेंट देखने को मिल सकता है। तो अगर हम बात करें टॉप की तो सबसे टॉप पे यहाँ पे आपको पगड़ी देखने को मिलेगी और सबसे नीचे अगर हम बात करें तो आपको क्या देखने को मिलेगा, मोजा देखने को मिलेगा, यानी कि सॉक्स। तो या तो टर्बन पहले आएगा यानी कि पांच, और या तो सॉक्स पहले आएगा यानी कि चार। या तो शुरुआत चार के साथ होगी या तो शुरुआत पांच के साथ होगी। तो यहाँ पे आपको चार के साथ कहीं भी शुरुआत होती हुई दिखाई नहीं दे रही, यानी कि हम स्टार्टिंग कहाँ से कर रहे हैं, टॉप से कर रहे हैं। टर्बन के बाद अगर हम बात करें तो सबसे लास्ट में क्या आना चाहिए, सबसे लास्ट में आपका आना चाहिए चार यानी कि मोजे। तो आपको कुछ भी यहाँ पे करने की आवश्यकता नहीं थी। जैसे यहाँ पे आपने देखा टर्बन, तो पांच के साथ केवल और केवल एक ही विकल्प यहाँ पे आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा था। आपको आगे कुछ पता हो ना पता हो, यहाँ पे किस हम बात बात करें, जैसे आमलेट है, बाजूबंद, बेल्ट तो सभी आप फैमिलियर होंगे बेल्ट के साथ। एस्कॉर्ट की अगर हम बात करें तो गले में एक टाई नुमा पहने जाने वाला स्कार्फ आप बोल सकते हैं, इसके बारे में मैंने डिस्कस भी किया हुआ है। तो आगे क्या सीक्वेंस है, किसको कैसे अरेंज करना है, कुछ भी आपको देखने की आवश्यकता नहीं। क्या करेंगे, सीधे ऑप्शन मार्क करके आगे बढ़ जाना है। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि हम प्रश्न की यहाँ पे बात करें तो आपको ऑड वन आउट यहाँ पे पिक करना है। अगर हम बात करें दिए गए विकल्पों की तो डर्मेटोलॉजी और अलग अलग अध्ययन, यानी कि अलग अलग हम बात करें एलिमेंट्स की तो किस किस पर्टिकुलर एलिमेंट के अध्ययन को क्या कहते हैं, तो इसके ऊपर भी हम लोगों ने वेरियस स्टडीज़ के ऊपर भी क्या टर्मिनोलॉजी हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें डर्मेटोलॉजिस्ट की तो डर्मेटोलॉजी त्वचा विज्ञान से संबंधित है, नेफ्रोलॉजी वृक्क के विज्ञान से यहाँ पे संबंधित है, कार्डियोलॉजी की बात करें तो हृदय रोग से संबंधित है, माइकोलॉजी बात करें तो कवक, यानी कि अगर हम बात करें ए बी और डी की तो ये आपके मनुष्य मनुष्य से रिलेटेड जो भी चिकित्साएं हैं, जो भी विज्ञान है उससे संबंधित है, जबकि यहाँ पे आपका जो कवक विज्ञान है वो क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, अलग यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि हम प्रश्न की बात करें तो नंबर सीरीज पर बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, तो नंबर सीरीज में डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए डिफरेंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको जीरो का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। फिर अगर हम बात करें, चलिए जीरो का डिफरेंस, फिर अगर हम बात करें तो माइनस का टू, फिर अगर हम बात करें तो हंड्रेड एंड एट, फिर अगर हम बात करें यहाँ पे तो माइनस का फोर। अगला क्या होगा, माइनस टू माइनस फोर, इसके बाद जो टर्मिनोलॉजी आएगी वहां पे हम बोल सकते हैं कि माइनस सिक्स हो सकता है, यानी कि जीरो के बाद यहाँ पे आपको दो देखने को मिला, यहाँ पे 108 का डिफरेंस है, यहाँ पे आपको चार देखने को मिला, यानी कि डिफरेंस से हमें बनता हुआ क्वेश्चन दिखाई नहीं दे रहा है। जब हमें प्रश्न डिफरेंस से बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा तब हम क्या करेंगे, तब हम वेरियस लॉजिक्स की बात करेंगे, वेरियस लॉजिक्स के ऊपर चर्चा करेंगे जिनको हम लोग ऑलरेडी क्या कर चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर हम यहाँ पे मल्टीप्लाई का लॉजिक लगाएं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मल्टीप्लाइड बाय वन, यहाँ पे आपको माइनस टू होता हुआ दिखाई दे रहा है और एक सौ आठ यानी कि मल्टीप्लाइड बाई टू माइनस का, सॉरी मल्टीप्लाइड बाई थ्री, एक सौ आठ प्लस में किए थे तो 108 जब यहाँ पे हमने जोड़ा था 54 में, यानी कि मल्टीप्लाइड बाई क्या हो रहा है, थ्री हो रहा है, माइनस का फोर हो रहा है, यानी कि नेक्स्ट की अगर हम बात करें, देखो multiplied by one minus two, multiplied by three minus four, it means अगला क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई फाइव हो जाएगा, और मल्टीप्लाई करोगे फाइव से तो पंद्रह पचे पचहत्तर और आठ पंचे चालीस, सात सौ पचास प्लस चालीस सात सौ नब्बे, option number B will be the right answer for the given question. चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। ब्लड रिलेशन पर बेस्ड क्वेश्चन है, फटाफट से क्या कर लेते हैं, स्ट्रक्चर बना लेते हैं। Mayank is the son of Arvind, Arvind का सन कौन है, तो अरविंद का सन हो जाएगा आपका मयंक। मयंक का gender clear. Mayank and Kashyap are brothers, Mayank और कश्यप क्या है, भाई हैं, इस प्रकार से हमने बना लिया। आगे की बात करें तो Durga is the mother of Kashyap, Durga अगर कश्यप की माता है इट मीन्स क्या होगी, अरविंद की पत्नी हो जाएगी। आगे की अगर हम यहाँ पे बात करें तो बोला है Sannihit is the brother of Arvind, Sannihit क्या है, अरविंद का भाई है, बना लेते हैं। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें Hriday is the son of Sannihit, Hriday क्या है, सन्निहित का पुत्र है। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो बोला how Hriday is related to Kashyap, Hriday का कश्यप से क्या संबंध है, तो क्लियरली देख सकते हैं ये इनके हो गए फादर, फादर का ये हो गए भाई यानी कि चाचा, चाचा का ये क्या है, बेटा है, तो चाचा के बेटे को क्या बोलते हैं हम, कजिन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करेंगे यहाँ पे अगले क्वेश्चन की।
अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो अगेन जिस चीज़ पे मैं बार बार आपको फोकस्ड होने के लिए कह रहा हूं और हर बार आपको वहां से प्रश्न देखने को मिल रहा है, यानी कि आपका स्क्वायर और क्यूब से कमांड होना बहुत आवश्यक है, या आप कह सकते हैं अनिवार्य है। अगर आप एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं, अपने लिए एक स्थान सुनिश्चित करना चाहते हैं, तो बिल्कुल देख करके आपके माइंड में आना चाहिए। 1936 की अगर हम बात करें, 1936, तो याद करिए मैंने आपको बताया था 50 से कितना कम, 50 से अगर हम बात करें 6 कम, यानी कि कितना 44। तो हम क्या करते थे, 25 में से 6 घटाते थे 19, और 6 का स्क्वायर लिख देते थे 36। तो किसका स्क्वायर दिखाई दे रहा है, 44 का। इसके बाद अगर हम बात करें 2378, मैंने आपको बताया है कि जिस भी नंबर के लास्ट में 2 3 7 8 आपको दिखाई दे जाएगा वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा। तो यानी कि अगला नंबर तो आपका परफेक्ट स्क्वायर नहीं। 2704, यहाँ पे कुछ भी जोड़ा या घटाया नहीं, 2704 तो 50 से कितना ज्यादा, दो ज्यादा, तो 25 में कितना जोड़ते थे दो, और दो का स्क्वायर कितना होता था चार, तो 2704 किसका स्क्वायर हो जाएगा 52 का। ये भी आपको परफेक्ट स्क्वायर बनता हुआ दिखाई दे रहा है किसका, 52 का। 21 16, 50 से कितना कम, चार, यानी 46, तो 25 में से कितना घटाते थे चार, यानी कि 21, और चार का स्क्वायर कर दें तो 16, 21 16 किसका हो गया स्क्वायर, 46 का। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे सेकंड ऑप्शन को छोड़ दे तो बाकी सभी के सभी नंबर क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है, और यही आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो जो सबसे पहले प्रायोरिटी होगी वो किसकी होगी, डिफरेंस की होगी। डिफरेंस का बहुत ही ज्यादा क्या है, इंपॉर्टेंस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले अगर हम डिफरेंस की बात करें तो 93 और 87 के बीच में यहाँ पे आपको 6 का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। तो किसी भी पर्टिकुलर अगर यहाँ पे हम नंबर की बात करें जिनके बीच में दो छः का अंतर देखने को मिलेगा, उस विकल्प को हम क्या करेंगे, प्रायोरिटी देंगे। बानवे और छियानवे की बात करें तो यहाँ पे चार का अंतर, इकसठ और चौसठ की बात करें तो तीन का अंतर, यहाँ पे तिरपन और उनचास की बात करें तो चार का अंतर, अट्ठावन पचपन की बात करें तो तीन का अंतर। कहीं पे भी आपको छह का अंतर बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। अब हम बात करेंगे यहाँ पे दूसरे लॉजिक की। दूसरा अगर हम लॉजिक की बात करें तो जो आपको पहला नंबर है इनके डिजिट्स के बीच का जो अंतर है वो कितने का है, छह का है, और इसी में से हमने क्या कर दिया, छह घटा करके अगला नंबर यहाँ पे बना लिया है। इसी प्रकार अगर हम 96 की बात करें तो इनकी दोनों डिजिट्स के बीच में अंतर कितने का है, चार का है, सॉरी यहाँ पे अंतर आपको तीन का देखने को मिल रहा है, जबकि छियानवे और बानवे के बीच में आपको चार का अंतर देखने को मिल रहा है, यानी कि ऑप्शन आपका हो गया एलिमिनेट। छह और चार के बीच में कितने का अंतर, दो का अंतर, जबकि इकसठ और चौसठ के बीच में तीन का अंतर, ये ऑप्शन भी हो गया आपका एलिमिनेट। उनचास, चार और नौ के बीच में पांच का अंतर, जबकि यहाँ पे उनचास और तिरपन के बीच में चार का अंतर, ये ऑप्शन भी हो गया आपका एलिमिनेट। यहाँ पे लास्ट को ऑप्शन मार्क करने से पहले चेक कर लेना भाई कि लॉजिक वैलिड है कि नहीं है, ठीक है, कहाँ एलिमिनेट करना है, कहाँ ऑप्शन मार्क करना है, हर एक चीज बताते चलो। पांच और आठ के बीच में तीन का अंतर, अट्ठावन और पचपन के बीच में भी तीन का अंतर, यानी कि यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा इस लॉजिक के बेसिस पे। ये लॉजिक आपको यहाँ पे वैलिड होता हुआ दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर डी में। चलिए बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। गुआवा, यहाँ पे लिखा हुआ है पपीता विटामिन सी, यानी पपीते में क्या पाया जाता है? विटामिन सी पाया जाता है। बेसिक क्वेश्चन है। गुआवा की अगर हम बात करें विटामिन सी, यानी कि ये ऑप्शन हो गया आपका एलिमिनेट। गूसबेरी हिंदी में लिखा हुआ है करौंदा, तो ध्यान दीजिए गूसबेरी का मतलब आंवला से भी होता है और करौंदे से भी होता है, तो आपको दोनों ही मीनिंग आपको देखने को मिल जाएगा गूसबेरी के लिए, आंवला और करौंदा, और दोनों ही विटामिन सी से क्या होता है, भरपूर होता है, यानी कि ये पेयर आपको यहाँ पे सही बनता हुआ दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें कैरेट की, तो कैरेट में विटामिन ए भरपूर मात्रा में। एप्पल की बात करें तो यहाँ पे भी विटामिन सी आपको देखने को मिलेगा, जबकि यहाँ पे देखने को मिल रहा है विटामिन डी। यानी कि अगर हम करेक्ट ऑप्शन की बात करें तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। सीधे सीधे प्लेस वैल्यू 10 से 4 14, 14 से 4 18, 18 से 4 22, 6 से 5 11, 11 से 4 15 और 15 से 3 18। यहाँ पे अगर हम बात करें 12 से 5 17, 17 से 4 21 और 21 से 3 24। सीधे सीधे ऑप्शन नंबर ए को आंसर मार्क करके बढ़ सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये दोनों सिमिलर हो गए तो ऑब्वियस सी बात यही क्या होगा, अलग होगा। नेक्स्ट वन भी आपको सेम लॉजिक लगता हुआ दिखाई देगा। देखो 18 5 23, 23 में 4 जोड़ोगे 27 और यहाँ पे 1 में 3 जोड़ोगे तो डी। चलो फिगर सीरीज पर बेस्ड आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, काफी इंटरेस्टिंग और अच्छा क्वेश्चन है। आई होप कि आपको यहाँ पे चीजें विजिबल हो रही होंगी। चलिए बात करेंगे यहाँ पे लॉजिक की। लॉजिक की बात करें अगर तो सबसे पहले हम आते हैं स्टेप वन में। स्टेप वन में आपको एंड यहाँ पे एज इट इज कांस्टेंट दिखाई दे रहा है अगले स्टेप में। इसके बाद की अगर हम बात करें तो डॉलर की जगह पे आपको डॉलर नहीं दिखाई दे रहा है। इट मीन्स डॉलर आप देखेंगे, ध्यान देंगे तो यानी कि एक कॉर्नर और दो कॉर्नर यहाँ पे डॉलर आपका क्या हो गया है, शिफ्ट हो गया है। इसके बाद परसेंटेज आपको नेक्स्ट वाले में कांस्टेंट दिखाई दे रहा है। फिर हम बात करें अगर यहाँ पे बीटा के साइन की तो एक कॉर्नर से दो कॉर्नर आपका ये शिफ्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके बाद अगर हम बात करें तो ये वाला जो साइन है, यूरो कह सकते हो, ये वाला जो साइन है आपका यहाँ पे कांस्टेंट दिखाई दे रहा है। क्लियर। नेक्स्ट वन में अगर हम बात करें तो ये तीन साइन जो यहाँ पे कांस्टेंट दिखाई दे रहे थे, नेक्स्ट वन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको एट द रेट कांस्टेंट दिखाई दे रहा है, डॉलर कांस्टेंट दिखाई दे रहा है, कांस्टेंट दिखाई दे रहा है, और ये बीटा का साइन क्या दिखाई दे रहा है आपको, कांस्टेंट दिखाई दे रहा है। जबकि बाकी सब क्या कर गए हैं, दो दो स्टेप मूव कर गए हैं। इट मीन्स अब अगले स्टेप में क्या करेंगे, ये सभी एलिमेंट जो यहाँ पे कांस्टेंट थे ये सभी दो दो स्टेप मूव करेंगे, यानी कि डॉलर की जगह पे आपको क्या दिखाई देगा, एट द रेट. डॉलर की जगह पे आपको एट द रेट दिखाई देगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में दिखाई दे रहा है। यही क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। इसके अलावा आप ऐसे देख सकते हो, यहाँ पे वेरीफाई करा सकते हो, यहाँ पे बीटा की जगह पे आपको दिखाई देगा डॉलर और एट द रेट की जगह पे आपको दिखाई देगा बीटा, जो कि आपके ऑप्शन नंबर सी में क्लियरली बनता हुआ दिखाई दे रहा है। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपका कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन है। लास्ट सेशन में भी हम लोगों ने इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व किया था। यहाँ पे फटाफट से क्या कर लेते हैं, गिवन वर्ड लिख लेते हैं, नेमली, बात कर लेंगे इनके प्लेस वैल्यू की। प्लेस वैल्यू की अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा 14, ये हो जाएगा 1, ये हो जाएगा 13, ये हो जाएगा 5, ये हो जाएगा 12, ये हो जाएगा 25। नंबर दिया गया है कितना, नंबर दिया गया है यहाँ पे आपको 74। फटाफट से इन सब का सम कर लेते हैं तो 25 5 हो गया 30, 12 और 13 हो गया 25, यानी कि हो गया आपका 55, 55 5 60 10 70, वैल्यू आ गई आपकी 70। यहाँ पे देखने को मिल रहा है 74। नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको 4 कॉन्सोनेंट दिखाई दे रहे हैं, तो हो सकता है नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट को हम, हम लोगों ने क्या किया हो, ऐड किया हो। वेरीफाई कैसे करेंगे, वेरीफाई करेंगे नेक्स्ट गिवन वर्ड से। यहाँ पे नेक्स्ट गिवन वर्ड आपको दिया गया है मैनेज, सीधे सीधे लिखते हैं प्लेस वैल्यू, तो ये हो जाएगा 13 1 14 1 7 और 5, सबका सम करते हैं तो 14 7 हो गया 21, 21 और 13 की बात करें तो हो गया 34, 1 35, 1 36 और 5 41, यानी कि 41। नंबर देखने को मिल रहा है यहाँ पे आपको 45। नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट्स की बात करें तो 1 2 3, कॉन्सोनेंट यहाँ पे 3 ही है, जबकि ऐड कितना किया गया है 4। इट मीन्स हम कह सकते हैं जो भी इनका सम आ रहा है उसमें हमें क्या कर देना है, प्लस 4 कर देना है। पूछे गए अगर हम यहाँ पे वर्ड की बात करें M U S H E R, यानी कि ये हो जाएगा 13, ये हो जाएगा 21, ये हो जाएगा 19, ये हो जाएगा 8, ये हो जाएगा 5, ये हो जाएगा 18। सबको क्या कर लेना है, जोड़ लेना है। 18 5 23, 23 और 8 की बात करें तो 31, 31 और 9 की बात करें तो 40, 10 50, 50 और 20 70, 1 71, और 13 की अगर हम बात करें तो हो जाएगा 84, 84 प्लस 4 करोगे तो 88, ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन आपका सिलॉग्स से रिलेटेड है। सम इंसेक्ट्स आर एनिमल्स, फटाफट से स्ट्रक्चर बनाना है। सम इंसेक्ट्स आर एनिमल्स, कुछ इंसेक्ट्स क्या है, एनिमल्स है। सम एनिमल्स आर फ्रॉग्स, कुछ एनिमल्स क्या है, फ्रॉग्स हैं। ऑल फ्रॉग्स आर कैट्स, सारे के सारे फ्रॉग्स क्या हैं, कैट्स हैं। बात कर लेते हैं यहाँ पे कंक्लूजन की। सम कैट्स आर फ्रॉग्स, कुछ कैट्स क्या है, फ्रॉग्स हैं। पहला कंक्लूजन यहाँ पे सही है। सम फ्रॉग्स आर एनिमल्स, कुछ फ्रॉग्स एनिमल्स है, ये भी सही है। यहाँ पे बात करें लास्ट कंक्लूजन की, सम एनिमल्स आर इंसेक्ट्स, कुछ एनिमल्स क्या है, इंसेक्ट्स हैं, ये बात भी यहाँ पे क्या है, सही है। यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, all, all conclusions follow. Clear, option number B यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न को आप यहाँ पे हिंदी में भी देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आप हिंदी में बनाना चाहते हैं तो। Next question again mirror image से मैंने क्या कहा, मिरर इमेज में केवल और केवल ऑप्शंस को एलिमिनेट करेंगे। मिरर में वाटर वाली जहां भी इमेज दिखाई दे जाए, टी उल्टा है, 2 यहाँ पे आपका उल्टा बन रहा है, जेड यहाँ पे एज इट इज बन रहा है। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। देखना भी एक आर्ट है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे दे, देखना सीख जाओगे यहाँ पे कौन सा मिरर इमेज है, कौन सा वाटर इमेज है। चलिए अगला क्वेश्चन, जैसे कि हम लोगों ने सीजीएल में देखा मैथ्स पर बेस्ड क्वेश्चन आपको रीजनिंग सेक्शन में दिखाई दे रहे थे, हालांकि ये काफी इजी सा क्वेश्चन है, इसको हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। Three friends Aman, Ishan and Anish, ये हो गया आपका अमन, ये हो गया आपका ईशान और ये हो गया आपका अनीश। चलिए, have 12, 16 and 3 apples respectively, 12, 16 and 3 apples respectively. If Aman gives twice the number of apples that Anish has, Anish के पास कितने हैं? 3, तो इसके दुगने की अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा? 6। किसको दे दे रहा है यहाँ पे? ईशान को। तो इसने क्या किया, 6 एप्पल उठाए और यहाँ पे दे दिया, तो इसके पास रिमेनिंग कितने बच गए? 6। आगे की अगर हम बात करें to Anish, number of apples that Anish has to Ishan and 4 apples to Anish, और 6 में से 4 किसको दे दिए? तो 4 दे दिए अनीश को। तो 6 में से जब 4 इनको दे दिए तो इनके पास बच गए 2, इनके पास हो गए कितने? 22 और इनके पास हो गए कितने? 7। पूछा क्या यहाँ पे, then how many apples are left with Aman, तो अमन के पास कितने बचे? तो अमन के पास यहाँ पे 2 एप्पल बचे। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। आसान सा क्वेश्चन था, आसानी से आप इसको बना सकते हैं। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की, डाइस से रिलेटेड क्वेश्चन है। एक के विपरीत फलक की अगर हम बात करें, अगर यहाँ पे हम फिगर 2 और फिगर 3 की बात करें तो दोनों में 5 और 2 कॉमन है। जब दो एलिमेंट कॉमन होते हैं तो बचा वाला सरफेस दूसरे में बचे वाले सरफेस के क्या होता है? अपोजिट होता है। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। इन सब टॉपिक्स में आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं। अगर आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सेशन को प्रॉपर वॉच कर रहे हैं, नोट्स का कंपाइलेशन आपके पास है और प्रैक्टिस सेशन और मॉक्स आप लगा रहे हैं, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, आप आसानी से एग्जाम में प्रश्नों को बना पाएंगे और अपना इंप्रूवमेंट और प्रोग्रेस आपने मॉक में या प्रैक्टिस सेशन में ही देख लिया होगा। बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। टी से एस माइनस एक प्लस दो माइनस तीन प्लस चार माइनस पाँच। यहाँ पे भी क्या करना है, माइनस एक, छह में से एक जाएगा पाँच, नौ दो करोगे तो कितना ग्यारह, माइनस तीन करोगे कितना सी, ई के सी, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। फिर यहाँ पे क्या करना था, प्लस पाँच करना था, वाई मिल जाएगा। यहाँ पे क्या करना है, माइनस छः करना है, उन्नीस मिल जाएगा, माइनस छः उन्नीस, पच्चीस से माइनस छः। यहाँ पे हमने क्या किया, प्लस एक, एक सेकेंड एक सेकेंड वेट करेंगे, ई के सी प्लस छः क्यों करेंगे, ऑप्शन नंबर ए नहीं है, देखिए ऑप्शन नंबर ए आंसर नहीं होगा, ई के सी के बाद एक्स और टी यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे। पहले वाले में हमने क्या किया, यहाँ पे माइनस वन दूसरे वाले में हमने क्या किया, प्लस का टू, तीसरे वाले में हमने क्या किया, माइनस का थ्री, चौथे वाले में हमने क्या किया, प्लस का फोर, पांचवें वाले में हमने क्या किया, माइनस का five. In the same way यहाँ पे हम क्या करेंगे, माइनस का वन करेंगे तो ई मिलेगा, प्लस का टू करेंगे तो के मिलेगा, माइनस का थ्री का करेंगे तो मिलेगा हमें सी, फिर प्लस का फोर करेंगे तो मिलेगा एक्स, और माइनस का फाइव करेंगे तो मिलेगा हमें टी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा यहाँ पे, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो कई बार यहाँ पे सिमिलर ऑप्शन है, यहाँ ई के सी, और मैंने फोर्थ वाले पे ध्यान नहीं दिया। ठीक है, चलिए बात करेंगे यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। Pencil is written as C E I L N P. अब इसमें भी अगर आपको मेहनत करनी पड़े तो बेकार है। सेल्फ कोडिंग का क्वेश्चन है और यहाँ पे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में आपको लेटर्स अरेंज किए हुए दिखाई दे रहे हैं। इन द सेम वे यहाँ पे F R O S T आपको F O R S T के फॉर्मेट में दिखाई दे रहा है। इट मीन्स अगर हम बात करेंगे यहाँ पे डस्टबिन की, तो जो सबसे छोटा एलिमेंट है वो हो जाएगा बी, फिर हो जाएगा यहाँ पे आपका डी, फिर हो जाएगा आपका आई, फिर हो जाएगा एन, फिर हो जाएगा एस, टी और यू. अल्फाबेटिकल ऑर्डर में क्लियरली आपको अरेंज होते हुए दिखाई दे रहे हैं। इनकी प्लेस वैल्यू के आधार पे भी आप इसको क्या कर सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं। एग्जाम में ऐसा कुछ भी आपको करने की जरूरत नहीं है। सीधे क्या करेंगे, B D I N S T U, B D I N S T U, option number B के साथ हम लोग यहाँ पे जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं आज के सेशन के लास्ट क्वेश्चन की, जो कि आपका काउंटिंग ऑफ फिगर पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करें तो यहाँ पे बात करी जा रही है नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स की, और मैंने आपको बताया कि नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स में हम लोग स्क्वायर्स को भी कंसीडर करते हैं और रेक्टेंगल्स को भी कंसीडर करते हैं। हालांकि यहाँ पे आपको इस प्रकार की आकृति बनती हुई दिखाई नहीं दे रही, यानी कि हम क्या करेंगे यहाँ पे चतुर्भुजों की कुल संख्या निकालेंगे, और उसके लिए मैंने आपको तरीका बताया था, ये क्या हो जाएगा, number of rows and number of columns को लिख करके ऐड कर लेना होता है। यहाँ पे वैल्यू हो गई दस और यहाँ पे वैल्यू हो गई तीन, दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर क्या मिल जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यहाँ पे थर्टी नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स आपको बनते हुए दिखाई देंगे। तो आई होप कि यहाँ पे अब तक आपकी भी स्पीड आ चुकी होगी, आप भी कहीं ना कहीं हमारे साथ क्वेश्चंस को बना पा रहे हैं। जो एडिशनल पॉइंट्स आपको मैं बताता चल रहा हूँ वो आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं आपके लिए। प्रॉपर कॉपी और पेन लेकर के आपको प्रत्येक सेशन में हमारे साथ इसी प्रकार से जुड़ना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बिल्कुल ना बताना भूलें कि आपके पूछे गए प्रश्नों में से कितने प्रश्नों के उत्तर सही सही आ रहे हैं। किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन का अगर आपको लगता है कि यहाँ पे कठिनाई हो रही है, वहाँ पे भी आपको बताएंगे कि ऐसे प्रश्नों में आपका अप्रोच क्या होना चाहिए। कसम नहीं खाना है किसी पे, तरीका मैंने बता दिया कैसे इंप्रूवमेंट करना है। बाकी मेहनत करके लगे रहिए खुद पे बिलीव के साथ में, और इस बार रिजल्ट आपका ही होगा। तो इसी कामना के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।